अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा आज का आ, नया क्वेश्चन 2017 का जो आया है उसको हम डिस्कस करने लगे हैं। इनलिस्ट द Criminological Perspectives, ये इसकी पहली स्टेटमेंट है और दूसरी स्टेटमेंट इस क्वेश्चन की है कि briefly describe three criminological perspectives on the study of crime and criminal behaviour. तो हम पहले इस क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं जिसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि आप एक लिस्ट दें हमें जिसके अंदर आप क्या जानते हैं कि आज तक Criminology को किन किन पर्सपेक्टिव्स में पढ़ा गया है। जितनी जितना आप जानते हैं उतनी उतने पर्सपेक्टिव्स को एक लिस्ट में आप लिख दें। और दूसरे स्टेटमेंट के अंदर वो आपसे ये कह रहे हैं कि आप इन तमाम पर्सपेक्टिव में से किसी एक पर्सपेक्टिव को आप ब्रीफली डिस्क्राइब करेंगे। ठीक हो गया जी। तो चलते हैं, पहले हम देख लेते हैं कि Criminology के पर्सपेक्टिव्स कौन-कौन से हैं, उनको इनलिस्ट कर लेते हैं और फिर इसके सेकंड पार्ट का, इस क्वेश्चन के सेकंड पार्ट का आंसर हम लोग डिस्कस करते हैं। चल, आ, चलते हैं फिर इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन की तरफ जानिब और इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। पहले सबसे पहले Criminology के बारे में बात कर लेते हैं कि Criminological Perspectives के हवाले से Criminological Perspectives होते क्या हैं। दरअसल Criminological Perspectives वो आइडियाज़ हैं, वो आपका वे ऑफ थिंकिंग है किसी भी फ़िलासफ़र का कि वो Crime के इश्यूज़ को आ, किस तरह से देखता है, Crime को एज अ सोशोलॉजिकल प्रॉब्लम किस तरह से देखता है और वो कॉजेज़ ऑफ Crime को आ, किस तरह से बयान करता है, उसकी उसका माइंडसेट क्या है, उसकी इंसाइट क्या है कि Crime के पीछे क्या क्या कॉजेज़ हैं और फिर इसको किस तरीके से क्रिमिनोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को किस तरह से रिजॉल्व किया जा सकता है, यानी कि Crime को कैसे रोका जा सकता है। तो किसी भी पर्सपेक्टिव के अंदर कॉज ऑफ Crime को देखा जाता है। अगर हम Criminology के सब्जेक्ट की बात करें तो Criminology के अंदर किसी भी पर्सपेक्टिव से मुराद ये है कि आप किस एंगल से Crime को देख रहे हैं कि Crime क्यों हो रहा है, कॉज ऑफ Crime क्या है, और फिर आप उसी पर्सपेक्टिव से, उसी पर्सपेक्टिव की रोशनी में आप एक्सप्लेन करते हैं, एक्सप्लेनेशंस देते हैं, मींस आप थीरीज देते हैं कि आप को, इस प्रॉब्लम को कैसे डील करेंगे, कॉज ऑफ Crime क्या है और प्रिवेंशन ऑफ Crime क्या है, ये आप Criminological Perspectives के अंदर एक्सप्लेन करते हैं। तो होपफुली ये पहली लाइन का मतलब आपको समझ आ गया होगा, Criminological Perspectives provide diverse insights into the complex issues of crime. तो इन्हीं रिसर्च के ऊपर रिसर्चर्स इनको बेस बना के पॉलिसी मेकर्स और प्रैक्टिशनर्स क्या करते हैं कि इन्हीं पर्सपेक्टिव्स के नतीजे में आने वाली थीरीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं और उनमें क्या अंडरस्टैंड करते हैं, वो ये अंडरस्टैंड करते हैं कि कॉज ऑफ Crime क्या है, इसकी प्रिवेंशन क्या है और फिर criminal behavior को कैसे एड्रेस किया जा सकता है सोसाइटी में।
होपफुली ये सेकंड लाइन का मतलब भी आपको समझ आ गया होगा। अब आगे देखते हैं कि Criminology क्या है। Criminology दरअसल एक इवॉल्विंग फील्ड है। क्यों ये इवॉल्विंग फील्ड क्यों है? क्योंकि सोसाइटी इवॉल्व हो रही है हर गुजरते लम्हे के साथ और नए नए क्राइम्स इंट्रोड्यूस हो रहे हैं सोसाइटी में। तो इसलिए Criminology obviously field as a field of study भी इवॉल्व करेगी और कम्प्लेक्स इश्यूज़ को डिस्कस करेगी और हर नए आने वाले इशू के ऊपर भी आ, ये Criminology जो है अप, अपनी रिसर्च करेगी और रिसर्चर्स अपनी स्टडी को भी इवॉल्व करेंगे। सो इसलिए Criminology एक इवॉल्विंग फील्ड है। इसमें हर गुजरते लम्हे न्यू पर्सपेक्टिव्स आ रहे हैं और चूँकि न्यू पर्सपेक्टिव से क्राइम को देखा जा रहा है तो थीरीज़ भी कंटिन्यूसली आ रही हैं ताकि हम क्राइम को अंडरस्टैंड कर सकें और उभरते हुए criminal बिहेवियर्स को भी अंडरस्टैंड कर सकें। So criminology is an evolving field and new perspectives and theories continue to emerge as our understanding of crime and criminal behavior. आगे चलते हैं जी। Criminology एक मल्टी डिसिप्लिनरी फील्ड है। ये मल्टी डिसिप्लिनरी फील्ड क्यों है? क्यों? क्योंकि क्राइम के कॉजेज़ के अंदर कोई एक कॉज तो है नहीं, डिफरेंट कॉजेज़ हैं, लाइक इकोनॉमिकल कॉजेज़ हैं, सोशोलॉजिकल कॉजेज़ हैं, लाइक बायोलॉजिकल कॉजेज़ हैं, साइकोलॉजिकल कॉजेज़ हैं क्राइम के पीछे। ठीक है, इंसान की अपनी रैशनैलिटी भी है और सोसाइटी का स्ट्रक्चर भी एक कॉज ऑफ क्राइम है। तो इस इन सब चीज़ों को अगर देखें तो ये अपने अंदर ख़ुद एक डिसिप्लिन है। साइकोलॉजी एक डिसिप्लिन है, इकोनॉमिक्स एक डिसिप्लिन है, बायोलॉजी भी एक डिसिप्लिन है। ठीक है, तो हम इन तमाम सब्जेक्ट्स को Criminology क्राइम को अंडरस्टैंड करने के लिए, criminal behavior को अंडरस्टैंड करने के लिए हम इन तमाम डिसिप्लिन्स को स्टडी करते हैं। इसलिए Criminology एक मल्टी डिसिप्लिनरी फील्ड है जो जिसका मकसद क्या है? To understand the cause and dynamics of criminal behavior. So criminology is a multidisciplinary field that seeks to understand and cause and dynamics of causes and dynamics of criminal behavior. तो आगे चलते हैं जी। तो कुछ इसके प्रोमिनेंट criminological perspectives हैं जिनको हम डिस्कस कर लेते हैं। वो कौन-कौन से हैं? क्लासिकल Criminology है। आ, आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके क्राइम Criminology की प्लेलिस्ट में जाके क्लासिकल Criminology को डीपली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। मैं यहाँ भी आपको समझाऊंगा इसको। नियो क्लासिकल Criminology है, फिर पॉजिटिविस्ट Criminology है, फेमिनिस्ट Criminology है, क्रिटिकल Criminology है, बायोलॉजिकल Perspectives हैं इसमें, साइकोलॉजिकल Perspectives भी हैं।
और इसके अलावा सोशोलॉजिकल Perspectives भी हैं और इसके साथ साथ इकोनॉमिकल Perspectives भी हैं और इसके अलावा भी बहुत सारे Perspectives हैं, लेकिन यहाँ पे आ, इतना बहुत है डिस्कस करना। तो ये क्वेश्चन के जो फर्स्ट पार्ट है, ठीक है, जो इनलिस्टिंग ऑफ criminological perspective थी, वो यहाँ पे सॉल्व हो जाता है। अब हम आ, इसके सेकंड पार्ट की तरफ चलते हैं कि हमने तीन मोस्ट प्रोमिनेंट criminological perspectives को डिस्कस करना है। तो हम देख लेते हैं कि हम किन किन Perspectives को डिस्कस करेंगे। क्लासिकल Criminology को, पॉजिटिविस्ट Criminology को और क्रिटिकल Criminology को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ठीक है जी। सबसे पहले हम क्लासिकल Criminology को डिस्कस कर लेते हैं। इसके अंदर क्यू की थीरिस्ट जो हैं वो सीजरे बेकेरिया और इनके स्टूडेंट हैं जर्मे बैंथम। हम इस क्लासिकल Criminology की, की थीरिस्ट के नाम आपको बता दिए हैं। अब हम इसके अंदर इसके मेन आइडिया को भी साथ में डिस्कस करेंगे और थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन ये है कि क्लासिकल Criminology जो है ये कब इमर्ज होती है? ये इनलाइटमेंट के पीरियड में इमर्ज होती है। मींस कि जब लिबर्टी वेस्टर्न यूरोप में आ जाती है और वहाँ पर इंसान को लिबर्टी मिल जाती है सोचने की, आर्गूमेंट करने की, तो वो पीरियड शुरू हो जाता है वहाँ पे इनलाइटमेंट का। और इनलाइटमेंट के पीरियड में एटीन सेंचुरी में आ, ये क्लासिकल Criminology इमर्ज होती है। So classical Criminology is school of thought in criminology that emerged during the Enlightenment in the 18th century. So it is associated with key figures like Cesare Beccaria and Jeremy Bentham and is characterized by several fundamental principles and ideas. Classical Criminology के अंदर बहुत सारे आइडियाज़ दिए गए, ठीक है, crime को रोकने के लिए और crime के कॉज को बताने के लिए प्रिंसिपल्स बताए गए और आइडियाज़ दिए गए। आप मेरी क्लासिकल Criminology की जो थीरी है मेरी प्लेलिस्ट में, उसको जाके इन तमाम आइडियाज़ और प्रिंसिपल्स, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को समझ सकते हैं। यहाँ भी मैं उनका एक टच आपको दूंगा क्योंकि उन्होंने ब्रीफली डिस्क्राइब करने के लिए कहा है, तो मैं ब्रीफली डिस्क्राइब भी करूँगा इंशाअल्लाह। So classical Criminology represents a departure from earlier religious and supernatural explanations of crime. अब इस लाइन का मतलब क्या है कि जब क्लासिकल Criminology आई उससे पहले क्या था? उससे पहले crime को लेके जो थॉट था, थॉट्स थी या जो स्कूल ऑफ थॉट था वो एक रिलीजियस स्कूल ऑफ थॉट था, जिसको हम pre classical school of thought भी कहते हैं, डेमोनोलॉजिकल स्कूल ऑफ थॉट भी कहते हैं। तो वहाँ मानना यह था कि इंसान जो crime करता है वो दरअसल किसी सुपर नेचुरल पावर के इन्फ्लुएंस की वजह से crime करता है।
सो क्लासिकल Criminology ने आके इस नोशन को, uh, इस सोच को, इस आइडिया को रिजेक्ट किया और उसने कहा कि नहीं, इंसान रैशनल है, इंसान सेकुलर है और इस स्टडी के अंदर आपने इंसान की रैशनलिटी को, सेकुलरिज्म को स्टडी करना है और फिर आपकी जो अप्रोच होनी चाहिए वो यूटिलिटेरियन होनी चाहिए, मतलब एज अ होल आपको सोसाइटी को स्टडी करना है और क्राइम को भी एज अ होल समझना है और आपने कुछ ऐसे इकदाम लेने हैं कि आप उनके अंदर क्रिमिनल क्रिमिनल क्रिमिनोलॉजिकल बिहेवियर्स को एज अ होल अंडरस्टैंड कर सकें कि सोसाइटी के अंदर क्राइम दरअसल क्राइम होने की वजह है क्या, आ, जिस आ, और सेकेंडली आप ऐसे इकदामात लें जिनके जिनकी वजह से सोसाइटी के अंदर क्राइम को एज अ होल स्टॉप किया जा सके, डेटरेंस क्रिएट की जा सके। इन तमाम आइडियाज़ को मज़ीद एक्सप्लोर करते हैं आगे चल के। तो मेन आइडियाज़ क्या हैं इस थ्योरी के, इस स्कूल ऑफ थॉट के, इस इस पर्सपेक्टिव के मेन आइडियाज़ क्या हैं उन्हें देख लेते हैं। Classical criminology is rooted in the idea of free will. सबसे पहला आइडिया तो ये है कि इंसान कोई भी एक्शन परफॉर्म करता है तो वो किसी सुपर नेचुरल पावर के इन्फ्लुएंस की वजह से नहीं करता। इंसान अपनी लाइफ में कोई भी डिसीजन लेता है, किसी भी किस्म का स्टेप उठाता है या कोई भी डिसीजन लेता है, वो अपनी रैशनल थिंकिंग को इस्तेमाल करता है और अपनी फ्री will say अपने तमाम एक्शंस को परफॉर्म करता है रिगार्डलेस ऑफ क्राइम। किसी भी किस्म का एक्शन इंसान परफॉर्म करता है तो उससे पहले सब वो क्या करता है कि वो कैलकुलेट करता है प्रॉफिट और लॉस को। अगर किसी काम में उसको प्रॉफिट नज़र आए तो वो उस काम को सरंजाम दे देता है, उस एक्शन को परफॉर्म कर देता है। और अगर उसको उस एक्शन में लॉस नज़र आ रहा है, कॉन्सिक्वेंसेस में उसे लॉस नज़र आ रहा है, प्रॉफिट नज़र नहीं आ रहा, तो वो कभी भी उस एक्शन को परफॉर्म नहीं करेगा। ये मानना था क्लासिकल थियरिस्ट का। तो उन्होंने कहा, उन्होंने आइडिया दिया फ्री will का कि इंसान कोई भी एक्शन अपनी मर्ज़ी से परफॉर्म करता है और रैशनल डिसीजन मेकिंग करता है, मीन्स के अपने प्रॉफिट और लॉस को कैलकुलेट करके ही वो अपने एक्शंस को परफॉर्म करता है। और ये थ्योरी ये कहती है कि इंडिविजुअल जो हैं वो आ, अपने कॉस्ट और बेनिफिट्स, किसी भी एक्शन के कॉस्ट और बेनिफिट्स को एनालाइज करते हैं और उसकी बेस पे किसी भी एक्शन को परफॉर्म करते हैं। इस सेम इसी तरीके से क्राइम भी एक एक्शन है, ठीक है। criminal behaviours जो हैं वो दरअसल कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस के बाद ही अडॉप्ट किए जाते हैं और इंसान criminal behaviours को ऑप्ट तभी करता है जब उसे क्रिमिनल एक्ट्स में कोई प्रॉफिट नज़र आ रहा हो। ये मानना था क्लासिकल थ्योरी का, यही इसका मेन आइडिया है। So criminals are seen as rational actors who weigh the potential rewards of criminal behavior against the risk of punishment. So classical criminology का मानना क्या है कि Criminals जो होते हैं वो रैशनल एक्टर्स होते हैं, वो जो रिवार्ड्स हैं उनकी तरफ नज़र रखते हैं कि अगर हमें criminal behavior में कोई रिवार्ड मिल रहा है और पनिशमेंट नहीं होगी या कंपैरेटिवली कम पनिशमेंट होगी as compare to the seriousness of crime, तो वो criminal एक्टिविटीज़ को परफॉर्म कर जाते हैं। अगर criminal एक्टिविटीज़ के परफॉर्म करने के कॉन्सिक्वेंसेस में पनिशमेंट प्रोपोर्शनेट हो सीरियसनेस ऑफ crime के, तो फिर इंडिविजुअल्स criminal एक्टिविटीज़ को परफॉर्म नहीं करते, क्योंकि उनके माइंड में criminal एक्टिविटीज़ को लेके एक डेटरेंस क्रिएट होती है। सो सोसाइटी को as per the thought of classical criminology, as per classical perspective, society के अंदर अगर crime को रोकना है तो उसका बेहतरीन तरीका ये है कि जो पनिशमेंट्स जो हैं वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होनी चाहिए to the seriousness of crime. So the perspective of this classical perspective emphasis the, the, the importance of uh, swift and certain punishment as deterrent to crime. तो severe punishment होनी चाहिए, सर्टेन पनिशमेंट होनी चाहिए और फौरी पनिशमेंट्स होनी चाहिए। uh, जो criminal प्रोसीडिंग्स हैं और जो जस्टिस का सिस्टम है उसमें डिलेज नहीं होने चाहिए। इससे इससे क्या होगा, इसमें सोसाइटी के अंदर crime को लेके डेटरेंस क्रिएट होगी। आगे चलते हैं जी। Some of the core concepts of criminology, classical criminology क्या है, क्लासिकल criminology के कोर्स जो कोर कॉन्सेप्ट्स हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले रैशनल चॉइस है, फिर हेडोनिस्टिक कैलकुलस है, और फिर डेटरेंस है, और फिर इक्वलिटी बिफोर लॉ है, यूटिलिटेरियनिज्म है, ह्यूमैनिटेरियन अप्रोच भी इसी के अंदर आती है। तो हम इन तमाम कॉन्सेप्ट्स को ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं। लेजिस्लेटिव क्लियरिटी और सोशल कॉन्ट्रैक्ट भी इसी थ्योरी का हिस्सा है और फ्री will भी इसी थ्योरी का कोर कॉन्सेप्ट है। इन सबको हम डिस्कस कर लेते हैं ब्रीफली। रैशनल चॉइस क्या है? Classical criminology is rooted in the idea that individuals are rational beings who make choices based on their own self interest. Criminal behavior is seen as a rational choice made after weighing the potential benefits against the risk of punishment. इसको हमने डिस्कस कर लिया है। हेडोनिस्ट कैलकुलस, हेडोनिस्टिक कैलकुलस क्या है? According to classical criminology individual seek pleasure and avoid pain. हर इंसान प्लेजर हासिल करना चाहता है और हर इंसान पेन को अवॉइड करता है। यही हेडोनिस्टिक कैलकुलस है और उसका कोई भी डिसीजन है वो इस पेन और प्लेजर के प्रिंसिपल को माइंड में रख के है। So the decisions to engage in criminal behavior is based on the calculation of whether benefits outweigh the cost. Means कि अगर उन्हें इंसान एक्शन परफॉर्म करते वक्त देखता है कि इस एक्शन के मुझे बेनिफिट्स हैं या नुकसानात हैं। अगर उसे बेनिफिट्स नज़र आएँ और नुकसानात कम नज़र आएँ तो वो एक्शंस को परफॉर्म कर जाते हैं। सो डेटरेंस क्या है कि सेंट्रल आइडिया है जो क्लासिकल Criminology का, वो क्या है? डेटरेंस है। और the severity and certainty of punishment are seen as crucial in deterring individuals from committing crimes. It argues that a well publicized and harsh punishment is more uh, effective in preventing crime than a lenient one. वो कहता है कि अगर डेटरेंस क्या है, डेटरेंस ये है कि आप किसी भी पोटेंशियल ऑफेंडर को आ, इस किस्म का निज़ाम दें, दिखाएँ कि अगर वो कोई ऑफेंस करता है या criminal एक्ट परफॉर्म करता है तो उसे या उसके जहन में किसी भी criminal एक्ट के परफॉर्म करने का ख्याल आता है तो उसे उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी पता होने चाहिए। उसके कॉन्सिक्वेंसेस के अंदर अगर पनिशमेंट्स सीवियर हैं और स्विफ्ट हैं तो उसके माइंड में डेटरेंस क्रिएट होगी, एक रुकावट क्रिएट होगी और वो criminal एक्शंस को परफॉर्म नहीं करेगा। लेकिन अगर पनिशमेंट्स लीनियंट होंगी, डिलेड जस्टिस होगा, तो फिर सोसाइटी में criminal एक्टिविटीज़ के बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हैं। सो इक्वलिटी बिफोर लॉ बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इसका कि सोसाइटी के हर शख्स को लॉ के सामने इक्वल होना चाहिए। जब इक्वलिटी बिफोर लॉ होगी for all individuals of the society तो उससे डेटरेंस क्रिएट होगी, रिगार्डलेस कि किसी का सोशल स्टेटस क्या है, किसी की वेल्थ क्या है, या किसी के पास वेल्थ कितनी है, या किसी की पर्सनल करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। अगर किसी ने भी crime परफॉर्म किया है, criminal एक्ट को परफॉर्म किया है, तो उसे सोसाइटी में इक्वली ट्रीट किया जाना चाहिए लॉ के सामने। और ये जो इक्वलिटी बिफोर लॉ है ये डेटरेंस क्रिएट करने के अंदर अपना अहम रोल अदा करती है। It promotes the concept of equality before the law and equal treatment under the legal system. Hopefully ये कॉन्सेप्ट भी समझ आ गया होगा। यूटिलिटेरियनिज्म क्या है? Criminal, classical criminology adopt a utilitarian perspective seeking the greatest good for the greatest number. मतलब आपने आ, कोई भी इकदाम करने हैं, कोई भी पॉलिसीज़ बनानी है तो आपने ओवरऑल सोसाइटी को लेके अपनी पॉलिसीज़ को बनाना है और आपने जो बेनिफिट्स पहुंचाने हैं पूरी सोसाइटी को पहुंचाने हैं और crime के अगेंस्ट अगर डेटरेंस क्रिएट करनी है तो पूरी सोसाइटी के अंदर डेटरेंस क्रिएट करनी है। This means that a legal system should aim to minimize harm and promote the well-being of society as a whole. <clears throat> होपफुली ये कॉन्सेप्ट्स आपको समझ आ गए होंगे। लेजिस्लेटिव क्लियरिटी क्या है? Classical criminologist call call for clear and specific laws. वो कहते हैं कि लॉज बिल्कुल क्लियर होने चाहिए और क्लियरली अंडरस्टैंडेबल होने चाहिए और स्पेसिफाइड होने चाहिए ताकि हर शख्स इनको जाने। लॉज रिटन फॉर्म में होने चाहिए और इस तरह से लिखे हुए होने चाहिए कि वो इजी टू अंडरस्टैंड हों और ये इंश्योर किया जाना चाहिए कि इंडिविजुअल्स जो हैं उन्हें मालूम हो कि कौन कौन से एक्शंस क्रिमिनल एक्शंस हैं और उनके ऊपर पनिशमेंट हो सकती है और आ, उनको अपने एक्शंस को लेके क्रिमिनल एक्टिविटीज़ को लेके अनलॉफुल एक्शंस को लेके उनके कॉन्सिक्वेंसेस का भी इल्म होना चाहिए, जिसकी वजह से डेटरेंस क्रिएट होगी और सोसाइटी में लोग क्रिमिनल एक्शंस को परफॉर्म नहीं करेंगे। फिर ह्यूमैनिटेरियन अप्रोच होनी चाहिए, ये मानना है क्लासिकल Criminology Criminology का। और ये क्या कहते हैं कि पनिशमेंट्स जो हैं वो प्रोपोर्शनल होनी चाहिए सीरियसनेस ऑफ क्राइम के, टॉर्चर नहीं होना चाहिए और एक्सेसिव पनिशमेंट भी नहीं होनी चाहिए और क्रूअल पनिशमेंट्स भी नहीं होनी चाहिए। मींस जितना बड़ा क्राइम उतनी बड़ी पनिशमेंट, इससे ज़्यादा पनिशमेंट या इससे ज़्यादा गलत ट्रीटमेंट किसी भी इंडिविजुअल के साथ नहीं होना चाहिए और इसमें ह्यूमन राइट्स को सामने रखा जाना चाहिए और वो क्रूअल पनिशमेंट्स के अगेंस्ट भी हैं और यही एक ह्यूमैनिटेरियन अप्रोच है क्लासिकल थियरी की, क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट की तरफ से। सो और पेनल्टीज जो हैं और सेवेरिटी जो है क्राइम की के पनिशमेंट की, वो क्राइम के प्रोपोर्शनल होनी चाहिए। ये मानना है क्लासिकल Criminology का। और फिर सोशल कॉन्ट्रैक्ट का कॉन्सेप्ट देते हैं कि पूरी सोसाइटी को जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनके ऊपर बिलीफ होना चाहिए और उनकी उनको सोसाइटी को जो लेजिस्लेटर्स हैं वो एतमाद में लेंगे और फिर लॉज को फ्रेम करेंगे। So classical criminology is grounded in the idea of social contract. Social contract खुद एक आइडियोलॉजी है जिसके अंदर सोसाइटी के लोग पावर्स रेंडर करते हैं अपने गवर्नर्स को जो उन्हें गवर्न कर रहे होते हैं और वो अथॉरिटी देते हैं और वो उन पर बिलीव भी करते हैं कि वो कोई भी स्टेप लेंगे तो वो सोसाइटी के वसी तर मफाद में लेंगे। So social classical criminology is grounded in the idea of social contract where individuals agree to live in a society with established rules and laws. तो जब उनके गवर्न करने वाले लेजिस्लेटर्स और गवर्नर्स जब कोई लॉज और रूल्स पास करेंगे तो सोसाइटी उन सबको मानेगी भी अपनी फ्री will say. So in exchange for the benefits of the benefits and protection offered by society, individual are expected to obey the law, और फिर वो लॉ को ओबे भी करेंगे। तो फ्री विल क्या है? फ्री विल का मतलब ये है कि इंसान, हर इंसान।
जो है उसके पास डिसीजन मेकिंग की पावर है। हर इंसान के अंदर कैरेक्टरिस्टिक है कि वो आ, अपनी मर्ज़ी से कोई भी एक्शन को परफॉर्म कर सकता है और आ, उस वो इंसान किसी के दबाव में आके कोई काम नहीं करता और ये आ, अगर किसी का criminal behavior है तो भी वो उसकी अपनी मर्ज़ी से है। तो ये कॉन्सेप्ट है फ्री will का। So, uh, at the end, classical criminology laid a groundwork uh, for many contemporary theories and practices in criminology and criminal justice. It influenced the development of modern legal system, the principle of proportionality in sentencing, and the use of deterrence as a crime prevention strategy. तो ये जो क्लासिकल स्कूल ऑफ थॉट है या क्लासिकल Criminology है या क्लासिकल पर्सपेक्टिव है, इसने एक ग्राउंड वर्क दिया, इसने एक बेसमेंट दी आज तक की आने वाली तमाम थीरीज़ को और अब तक जितनी भी थीरीज़ हैं वो यहीं से इसके कॉन्फ्लिक्ट में ड्राइव हुई हैं और इन इन्होंने एक बेस परफॉर्म प्रोवाइड की फ़िलासफ़र्स को कि crime को किस तरह स्टडी किया जाना चाहिए। और फिर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के आइडिया भी क्लासिकल थ्योरी से ही आया था। और आज का जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम देखते हैं आप, ये उस वक़्त का दिया हुआ आइडिया था सीजरे बेकेरिया का। सो, आज तक जितने भी मॉडर्न लीगल सिस्टम्स हैं वो उसी आइडियल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम से निकले हैं। सो the Prince ये जो आपके सेंटेंसिंग का आइडिया था कि punishment should be directly proportional to the seriousness of crime, ये आइडिया भी सीजरे बेकेरिया ने दिया। और और पनिशमेंट्स को as a deterrence strategy, strategy of prevention of crime as a deterrence का आइडिया भी इसी क्लासिकल Criminology से आया। सो होपफुली आपको पहला स्कूल ऑफ थॉट या पहला पर्सपेक्टिव क्रिमिनोलॉजिकल पर्सपेक्टिव समझ आ गया होगा। अब अगले पर्सपेक्टिव की तरफ चलते हैं, पॉजिटिव Criminology की तरफ, और इसके की थीरिस्ट कौन है? सीजरे लम्ब्रोसो और एमिल दुर्खीम। तो पॉजिटिव Criminology एक पर्सपेक्टिव है जो साइंटिफिक अप्रोच को लेके क्रिमिनल कॉजेज़ को अंडरस्टैंड करते हैं। यहाँ पे साइंटिफिक अप्रोच इस्तेमाल होती है किसी भी क्रिमिनल कॉज को अंडरस्टैंड करने के लिए। एक्चुअली जो क्लासिकल थीरीज हैं या क्लासिकल पर्सपेक्टिव है उसके अंदर हिस्ट्री को स्टडी करके आइडियाज़ दिए गए थे और यहाँ पे साइंटिफिक रिसर्च करने के बाद crime cause of crimes को फाइंड आउट किया जाता है हाइपोथेसिस बेस्ड, और फिर साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं और उसके नतीजे में कॉज ऑफ क्राइम बताया जाता है और प्रिवेंशन बताई जाती है। तो मोर ओवर इनका एक और स्टैंस भी है कि आप बजाय इसके कि आप पनिश करें, आपको Criminals की रिहेबिलिटेशन की तरफ तवज्जो दी तवज्जो करनी चाहिए। So classic positive criminology believe that criminal behavior is not solely a result of free will or rational choice but is influenced by various factors. तो पॉजिटिव Criminology जो है वो क्या कहती है, उसका मानना क्या है, उसका आइडिया क्या है? वो ये कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि इंसान अपनी फ्री will या रैशनल चॉइस की बेस पे ही क्राइम करे और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि इंसान के बिहेवियर्स को इन्फ्लुएंस करते हैं, जैसा कि बायोलॉजिकल फैक्टर्स हैं या साइकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं और सोशोलॉजिकल फैक्टर्स भी कॉज ऑफ क्राइम होते हैं किसी भी इंसान के criminal behavior के पीछे। तो होपफुली आपको की थ्योरिस्ट के आइडियाज़ समझ आए होंगे। तो इनके मेन आइडियाज़ क्या हैं, इनको हम डिस्कस कर लेते हैं। Positive criminology takes a more scientific approach to understand crime. It suggests that factors beyond an individual's control, such as genetics, environment, and social influence, play a significant role in criminal behavior. तो इनका मेन आइडिया क्या है कि ज़रूरी नहीं है कि इंसान अपनी मर्ज़ी से criminal एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करे, अपनी फ्री will say criminal activities को परफॉर्म करे, अपनी रैशनल चॉइस से criminal एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करे। कुछ ऐसी रीज़न्स भी हैं, कुछ ऐसे कॉजेज़ भी हैं जो कि इंसान के कंट्रोल में नहीं होते और उसकी वजह और वो वो कॉजेज़, वो फैक्टर्स जो कि इंसान के कंट्रोल में नहीं होते, वो भी इंसान के बिहेवियर के शेप होने के अंदर अहम किरदार अदा करते हैं, जैसा कि जेनेटिक्स, एनवायरनमेंट और सोशल इन्फ्लुएंस है। सो this perspective, मतलब positive perspective of criminology seeks to identify the root cause of crime and focuses on rehabilitation and treatment. तो ये जो पॉजिटिव पॉजिटिव perspectives हैं, उनका मानना क्या है, वो ये कहना चाहते हैं कि आपको रूट कॉजेज़ मालूम करने पड़ें पड़ेंगे किस criminal behavior के पीछे कि आखिर रूट कॉज क्या है। जब आपको रूट कॉज पता चल जाएगा तो फिर आप उसकी बेस पे उस क्रिमिनल की रिहेबिलिटेशन करेंगे, उसका ट्रीटमेंट करेंगे ताकि वो दोबारा criminal एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व ना हो और ऐसे वेज अडॉप्ट करने पड़ेंगे कि जिसकी वजह से criminal behaviors को रिड्यूस किया जा सके। ये मानना है और ये एक पॉजिटिव अप्रोच है और यही पॉजिटिविस्ट अप्रोच है, ठीक है। It often employs empirical research and statistical analysis. चूँकि ये साइंटिफिक अप्रोच है, पॉजिटिव अप्रोच एक साइंटिफिक अप्रोच है, तो यहाँ पे डाटा कलेक्ट होता है, स्टेटिस्टिक्स होती हैं और फिर उनको एनालाइज किया जाता है और ये एक एम्पेरिकल स्टडी है। सो इसके अंदर जो डिफरेंट फ्रेमवर्क्स हैं क्रिमिनोलॉजिकल, उनको डिस्कस कर लेते हैं, थीरीज़ को डिस्कस कर लेते हैं कि पॉजिटिव पर्सपेक्टिव में कौन कौन सी थीरीज़ हैं। बायोलॉजिकल थीरीज़ हैं इसके अंदर, और बायोलॉजिकल थीरीज़ में लोम्ब्रोसोस थीरी है, फिर X Y X X X Y Y chromosomes theory है, और फिर साइकोलॉजिकल थीरीज़ भी हैं, साइकोडायनेमिक थीरीज़ भी हैं, पर्सनैलिटी थीरीज़ भी हैं साइकोलॉजिकल थीरीज़ के अंदर। बायोलॉजिकल थीरीज़ में लोम्ब्रोसो थीरी है, X Y Y theory chromosome theory है, और साइकोलॉजिकल थीरीज़ के अंदर साइकोडायनेमिक थीरीज़ हैं, पर्सनैलिटी थीरीज़ हैं, और सोशोलॉजिकल थीरीज़ के अंदर सोशल लर्निंग थीरीज़ हैं, सोशल कंट्रोल थीरी है, और फिर एनवायरमेंटल थीरीज़ हैं, लाइफ कोर्स थीरीज़ हैं। तो ये जो थीरीज़ हैं ये सिर्फ यही थीरीज़ नहीं हैं इन पर्सपेक्टिव्स में, इन स्कूल ऑफ थॉट्स में मज़ीद थीरीज़ भी हैं, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि आप ब्रीफली डिस्क्राइब करें, तो ब्रीफली डिस्क्राइब करने के अंदर हमने आ, कुछ स्पेसिफिक थीरीज़ को हम डिस्कस कर रहे हैं। मज़ीद थीरीज़ को अगर आपने समझना हो, आप मेरे चैनल पे जाके उन्हें अंडरस्टैंड कर सकते हैं। नंबर ऑफ़ थीरीज़ की वीडियोस ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ और वो मेरी प्लेलिस्ट, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में मौजूद है। आ, आगे चलते हैं जी। लोम्ब्रोसोस की जो थीरी थी, उस थीरी में उन्होंने कहा था कि इंसान पैदाइशी तौर पे क्रिमिनल होता है। उन्होंने एक बुक लिखी थी क्रिमिनल मैन, सीजर लोम्ब्रोसो ने जो बुक लिखी उसका नाम है क्रिमिनल मैन, और उसके अंदर सीजरे बेकेरिया ने, और सॉरी सीजरे लोम्ब्रोसो, सीजरे लोम्ब्रोसो ने कहा, एक नोशन दिया बोर्न क्रिमिनल का, और उन्होंने कहा कि इंसान पैदाइशी तौर पे क्रिमिनल होता है और उस क्रिमिनल्स को बहुत क्लियरली उनके एटाविस्टिक फ़ीचर्स और फिज़िकल करेक्टरिस्टिक्स की बेस पे पहचाना जा सकता है। और क्रिमिनल्स, उन्होंने ये भी कहा कि क्रिमिनल्स जो हैं वो नॉन क्रिमिनल्स से डिफरेंट होते हैं। So this theory has largely been described, discredited, sorry discredited but contributed in the idea that biology plays a role in criminal behavior. So psychodynamic theory भी है इसके अंदर, और साइकोडायनेमिक थ्योरी साइकोलॉजिकल थ्योरीज में आती है। आ, हम लोम्ब्रोसो की जो थ्योरी थी वो हमने देख ली, जिसके अंदर एटाविस्टिक फीचर्स की बात हुई, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स की बात हुई। इसके अलावा X Y Y chromosome theory है, ये extra copy of Y chromosome जो एक प्रोड्यूस होती है इंसान के अंदर, स्पेशली मेल्स में, during the process of mutation ये थ्योरी इस बारे में है जो कि जिसे जैकब सिंड्रोम भी कहते हैं, जिसे पेट्रिशिया जैकब ने आइडेंटिफाई किया था। सो, ये कहते हैं कि इंसान म्यूटेशन के प्रोसेस के दौरान इंसान में एक extra copy of Y chromosome generate हो जाती है मेल्स में आ, और ऐसे मेल्स को सुपर मेल कहते हैं। और सुपर मेल्स जो हैं जिनमें extra copy of Y chromosome मौजूद होती है होता है आ, उन उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो criminal एक्टिविटीज़ को इवॉल्व इन्वॉल्व criminal activities को अडॉप्ट कर लेते हैं या उनमें इन्वॉल्व हो जाते हैं। उसकी रीज़न ये है कि उनका बिहेवियर नॉर्मल लोगों से डिफरेंट होता है, क्योंकि जो extra copy of Y chromosome है वो इंसान में आ, उनके आ, उसके बिहेवियर्स को इफ़ेक्ट करती हैं और वो नॉर्मल लोगों की तरह बिहेव नहीं करता है। सो इस इस थीरी के ऊपर भी बहुत सारी क्रिटिक्स हुई और ये भी डिस्क्राइब हुई क्योंकि इसमें एम्पेरिकल सपोर्ट नहीं थी। आगे चलते हैं जी, सोशल कंट्रोल थीरीज़ को समझ लेते हैं, साइकोडायनामिक थीरी को समझ लेते हैं। साइकोडायनामिक थीरी सिगमंड फ्रायड ने दी थी। ये सोशोलॉजिकल स्कूल ऑफ थॉट के अंदर, sorry psychological school of thought के अंदर ये थीरी थी। तो साइकोलॉजिकल थीरीज़ में से साइकोडायनामिक थीरी एक थीरी है जो कि सिगमंड फ्रायड ने दी और इसके अंदर सिगमंड फ्रायड कहता है कि इंसान का जो अनकॉन्शियस है वो उसके कॉन्शियस पे डोमिनेट होता है और उसके बिहेवियर और उसके एक्शंस को डिक्टेट करता है। इंसान के अनकॉन्शियस में मौजूद जो अनफुलफिल्ड डिज़ायर्स हैं, जो उसके बचपन में जो कमियां रह गईं, उन कमियों को इंसान अपनी जवानी में आके जब उसके पास पावर आती है या वो इस काबिल हो जाता है कि वो उन एक्शंस को परफॉर्म कर पाए तो वो उन्हें परफॉर्म करता है। और मोस्ट चांसेस हैं कि अपनी रिप्रेस थॉट्स को फुलफ़िल करने के चक्कर में, अपने अनकॉन्शियस थॉट्स को फुलफ़िल करने के चक्कर में इंसान criminal एक्टिविटीज़ में इंगेज हो जाए। इसको लेके इड ईगो सुपर ईगो की पूरी थीरी मैंने आपको डिटेल से समझाई है अपनी Playlist में Criminology के स्कूल ऑफ थॉट्स की। आप उसे मेरे चैनल की Playlist में जाके चेक देख सकते हैं और समझ सकते हैं। सो, इनका कहना यह है इन शॉर्ट के early childhood experience play an important role in shaping the criminal behavior. For example, psycho, uh, psychodynamic theorists may argue that unresolved conflicts or traumas can lead to criminality. Hopefully, psychodynamic theory का आइडिया आपको समझ आ गया होगा। सोशल कंट्रोल थीरीज जो हैं वो क्या कहती हैं? Positive criminology also includes theories like Trevor Hirschi, social bond theory. Social control theory कहती है, social bond theory, social control theory, ये एक ही थीरी के दो नाम हैं। और इसका कहना यह है कि अगर सोसाइटी के अंदर रहने वाले इंडिविजुअल्स के आपस में सोसाइटी के साथ बॉन्ड्स वीक हैं तो it's most like likely कि वो लोग criminal एक्टिविटीज़ में इंगेज हो जाएं। सोशल बॉन्ड किन चीज़ों पे बनता है, उसके चार एलिमेंट्स इस थीरी में बताए गए, attachment, commitment, involvement and belief. और अगर इनमें से कोई एक भी एलिमेंट ब्रेक डाउन हो जाए तो सोशल कंट्रोल ख़त्म हो जाएगा, जिसकी वजह से इंसान criminal एक्टिविटीज़ में इंगेज होने के चांसेस इंसान के बढ़ जाएंगे। सो so, ये थीरी भी मैंने इन डिटेल समझाई हुई है आपको, आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके इसको चेक कर सकते हैं। Life course persistent offending theory जो है उसके अंदर ये बताया गया है कि इंसान बचपन से जिन एक्शंस को परफॉर्म कर, करता है और अगर उन्हें ना चेंज किया जाए तो वो एक लंबे अरसे तक उन एक्शंस को, उन बिहेवियर्स को ऑप्ट करके रखेगा। So this uh, this theory associated with uh, Terry E. Moffitt suggests that some individuals engage in criminal behavior throughout their lives, starting in childhood and continuing into adulthood. This theory emphasizes the uh, importance of early intervention and prevention. Hopefully आपको पॉजिटिव स्कूल समझ आ गया होगा या पॉजिटिव अप्रोच आपको समझ आ गई होगी। आप कंफ्लिक्ट Criminology को समझते हैं, कंफ्लिक्ट अप्रोच को समझते हैं। दरअसल कंफ्लिक्ट अप्रोच जो है वो अब तक आने वाली तमाम थीरीज़ के से कंफ्लिक्ट करती हैं। वो कहती हैं कि ये थीरीज़ दरअसल सपोर्ट करती हैं सोसाइटी के डोमिनेंट ग्रुप को कि वो सबॉर्डिनेट ग्रुप्स को रूल कर सकें। इसलिए ये इनका मानना है कि ये थीरिस्ट के अपने माइंड सेट माइंड सेट्स की इख्तराएँ हैं। आ, वो ये कहते हैं कि इंसान को इन थीरीज़ के कॉन्फ्लिक्ट में देखना चाहिए। इसके जो की थीरिस्ट हैं वो कार्ल मार्क्स हैं और जॉर्ज वोल्ड हैं। कार्ल मार्क्स तो पूरे वेस्टर्न थॉट्स के ही ख़िलाफ़ हैं और कार्ल मार्क्स का तो मानना ये है कि ये जितनी भी पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं दरअसल ये कैपिटलिस्ट सोच के लोग इन थीरीज़ को देते हैं और उनका मकसद ये है कि पावरफुल्स जो हैं वो वीक्स को रूल कर सकें और ये कवानीन जो बनाए जाते हैं वो इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि कमज़ोर लोगों को रूल किया जा सके। सो, इनकी सोच ही बिल्कुल डिफरेंट है, इसीलिए इनको कॉन्फ्लिक्ट, इनकी थीरीज़ को कॉन्फ्लिक्ट थीरीज़ कहते हैं। So conflict theory is a theoretical perspective within the field of criminology that emphasizes the role of power, inequality and social conflict in the development of criminal behavior and operation of criminal justice system. It offers critical examination of the relationship between crime and the structure of the society, highlighting low social, economic and political disparities contribute to criminal conduct. It highlights the importance of addressing systematic inequalities and power balances as means to reducing crime and improving the fairness and effectiveness of criminal justice. ठीक है जी, इनका मानना यह है कि जो सोशल इनइक्वालिटीज़ हैं सबसे पहले इनको ठीक किया जाए और जो पावर का इम्बैलेंस है इसको बैलेंस किया जाए, तभी जाके criminal एक्टिविटीज़ से सोसाइटी को छुटकारा मिल सकता है। और अगर लोग criminal एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करते हैं किसी सोसाइटी में तो उसकी रीज़न इन सिस्टमेटिक इनइक्वलिटीज़ हैं सोसाइटी की और पावर इम्बैलेंस मेन रीज़न है। यही कन्फ्लिक्ट है इनका तमाम थीरीज से, तमाम पर्सपेक्टिव से, तमाम स्कूल ऑफ थॉट से। मज़ीद इसके आइडियाज़ को देख लेते हैं। Conflict criminology views crime as a result of social and economic inequalities, power imbalance and conflicts within society. So conflict theory argues that the criminal justice system is often used to maintain the status quo and control marginalized groups. This perspective is critical of the role of law uh, enforcement and criminal justice institutions in perpetuating social injustices. It calls for structural change and addressing systematic inequalities as a way to reduce crime. दरअसल कार्ल मार्क्स की जो थॉट है, जो कॉन्फ्लिक्ट थीरीज़ हैं, वो सोसाइटी की इनइक्वलिटीज़ को डिस्कस करती हैं और रिबेलियन थॉट रखती हैं और वो इस पूरे सोसाइटीज़ के जो स्ट्रक्चर है इसके ख़िलाफ़ हैं और वो ये कहते हैं इस पूरे स्ट्रक्चर को ही चेंज किया जाए और लॉ को क्राइम को कंट्रोल करने की सिस्टम के अंदर चेंजेस लाए जाएं। और वो इसको आगे डिस्कस भी करते हैं कि key aspects of conflict criminology क्या क्या हैं। रूट्स एंड क्रिटिकल थीरी हैं, यानी कि जितनी भी क्रिटिकल थीरीज़ हैं वो क्राइम को किस तरह से डिस्क्राइब करती हैं। मोर ओवर सोशल इनइक्वलिटी है कॉज ऑफ क्राइम इनकी नज़र में।
और इनकी नज़र में crime दरअसल एक फॉर्म ऑफ रेजिस्टेंस है। किसकी, कौन रेजिस्ट कर रहा है? Criminals को ये कहते हैं कि ये पुअर क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं और ये डोमिनेंट क्लास की रेजिस्ट को रेजिस्ट करने के लिए criminal एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं। और इनका एम्फेसिस किस चीज़ के ऊपर है? Crime को रोकने के लिए वो कहते हैं कि पूरी सोसाइटी के स्ट्रक्चर को ही चेंज कर दें, सोशल चेंज इनका एम्फेसिस है। और ये रिस्टोरेटिव ये रिस्टोरेटिव जस्टिस के हक़ में है। हम इन चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं। Roots in critical theory means कि conflict criminology is influenced by the critical theory which emerged from Frankfurt School of Social Theory in the mid 20th century. Critical theorists sought to challenge and critique the existing social order and its institutions, including the criminal justice system. So, crime को वो as a form of resistance देखते हैं। Conflict criminology posits that crime can be a form of resistance against oppressive social structure. Criminal behavior is seen as a response to the perceived injustice and inequalities in the society. It may be a way of individuals to express their dis- discontent or seek redress of grievances. इनका मानना ये है कि सोसाइटी की जो आ, वो क्लास जो कि पुअर क्लास है या जो सबॉर्डिनेट क्लास है वो अपने आ, उनके अपने ग्रीवेंसेस होते हैं, अपने गिले शिकवे होते हैं, वो एहतजाज करते हैं और और अपने कंपनसेशन चाहते हैं और इस कंपनसेशन की खातिर वो एहतजाजन crime करते हैं। ठीक है जी। आ, आगे चलते हैं सोशल इनक्वलिटी एंड crime. तो इनका मानना यह है कि सोसाइटी के अंदर जो crime है वो दरअसल सोशल इनक्वलिटी और पावर इम्बैलेंस की वजह से है। They contend that individual from marginalized group या marginalized and disadvantaged disadvantaged group are more likely to engage in criminal behavior due to limited opportunities and systematic operations. Emphasis इनका क्या है, ये क्या ये क्या सॉल्यूशन देते हैं criminal एक्टिविटीज़ को स्टॉप करने के लिए, सोसाइटी के अंदर crime को रोकने के लिए। इनका एम्फेसिस क्या है? इनका एम्फेसिस है सोशल चेंज। ये कहते हैं सोसाइटीज़ को चेंज किया जाए। So conflict criminology aims to bring about social change by challenging and transforming the structures that lead to criminal behavior and unequal treatment within the criminal justice system. It advocates for policies and reforms that address the root causes of crime and social conflict.
ये रिस्टोरेटिव जस्टिस के हक में है। रिस्टोरेटिव इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। Conflict criminology is often associated with restorative justice practices which seeks to to address crime through dialogue, healing and reconciliation rather than punitive measures. तो रिस्टोरेटिव जस्टिस क्या है? रिस्टोरेटिव जस्टिस ये है कि अगर किसी का कोई नुकसान हुआ है तो उसे पूरा किया जाए निगोशिएशंस के थ्रू, डायलॉग्स के थ्रू और कंपनसेशन दी जाए, बजाय इसके कि आप किसी को पनिश करें। Restorative, restorative justice aligns with conflict criminology emphasis on addressing the root causes of crime and repairing social harms. <clears throat> Hopefully ये आइडियाज़ कॉन्फ्लिक्ट थीरीज़ के आपको समझ आ गए होंगे। आगे चलते हैं जी कंक्लूजन की तरफ। पूरे क्वेश्चन के कंक्लूजन को हम इस तरह से देख सकते हैं कि दरअसल हम Criminology को पढ़ते ही क्यों हैं। हम कॉज ऑफ crime और प्रिवेंशन ऑफ crime को ढूँढने के लिए, मालूम करने के लिए स्टडी को परफॉर्म करते हैं और इसके अंदर हम कॉजेज़ एंड प्रिवेंशंस को ही ढूंढते हैं। So the causes of criminal act have been discussed by various scientific disciplines. Researchers tended to rationalize the question why people commit a crime. जब हमें ये पता चल जाएगा कि इंसान criminal एक्टिविटीज़ को परफॉर्म क्यों करता है, तब ही जाके हम प्रिवेंशंस दे पाएंगे criminal एक्ट्स के ख़िलाफ़ या crime के ख़िलाफ़। तब ही हम crime को डेटर कर पाएंगे या हम crime को रोक पाएंगे या एलिमिनेट कर पाएंगे, जब हमें रियल कॉज ऑफ crime पता चल जाएंगे। और इसीलिए रिसर्च होती है, इसीलिए स्टडी होती है Criminology की। और इस स्टडी के अंदर डिफरेंट perspectives को यूज़ किया जाता है स्टडी करने के लिए। So using different theoretical perspectives हम ये मालूम करते हैं कि why people commit a crime, because there are numerous factors which influence individuals and their decisions toward the choice of criminal act. So criminological, criminological perspectives are theoretical frameworks and approaches used to understand and explain the causes and consequences of crime and criminal behavior. The perspectives provide insights into the nature of crime, the factors that contribute to criminal behavior, and the ways in which society responds to crime. Criminological perspectives offer unique lens through which scholars examine the subject of crime. Hopefully आपको ये क्वेश्चन का आंसर समझ आ गया होगा, आपको हेल्पफुल होगा। अगर इसमें आपको कोई कमी नज़र आती है या आपको कुछ समझ नहीं आया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लें और इंशाअल्लाह मैं आपको इसका जवाब भी प्रोवाइड करूँगा। दुआ में याद रखिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।